Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. अब आप सब लोग सोच रहे होंगे कि मैंने यहाँ पर कंप्यूटर की स्क्रीन क्यों दिखा रखी है। तो बेसिकली ये वीडियो उन स्टूडेंट्स के लिए हैं जो कंप्यूटर चलाना मतलब स्टार्ट कर सकते हैं आज ही इस वीडियो को देखकर। और मैं आज ना आपको बेसिक बताऊंगी कि सबसे पहले कंप्यूटर में हम क्या सीखें या फिर हम क्या चलाना सीखें। तो आज हम सीखने वाले हैं कंप्यूटर में टाइपिंग, ठीक है। बट अब हम ये सीखेंगे कि टाइपिंग हमने कैसे शुरू करनी है। तो सबसे पहले हमारा सिस्टम ऑन हो रहा है। उसके बाद आपको ये सब तो पता ही होगा ना कि ये डेस्कटॉप होता है और फिर ये कीबोर्ड होता है और ये हमारा माउस होता है। और उसके साथ हमें सीपीयू मिलता है जिसको हम सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट कहते हैं, और दो स्पीकर्स होते हैं। अगर हमको वीडियोस मतलब यूट्यूब देखना है या फिर वीडियोस चलानी है तो अगर उसकी जो साउंड होती है वो उस स्पीकर से सुनाई देती है। तो इन सबको टोटली मिला के हमारा क्या होता है, पूरा पूरा हमारा सिस्टम बनता है। उसके बाद मैं आपको लेकर चलती हूँ हमारे कीबोर्ड की तरफ। अब कीबोर्ड की तरफ अगर मैं आपको लेके चलूँ तो देखिए ये जो सबसे बड़ी वाली की है ये हमारी होती है स्पेस की, स्पेस बार की होती है, हमें स्पेस देने के लिए काम होती है, ठीक है। नेक्स्ट होती है हमारा एंटर की, एंड उसके बाद होती है बैक स्पेस, और यहाँ पे होती है शिफ्ट। तो बेसिकली हमें चार जो कीज़ हम यहाँ पे बहुत ज़्यादा यूज़ करनी पड़ती हैं। शिफ्ट है सबसे पहले, कैप्स लॉक भी कर सकते हैं और शिफ्ट भी कर सकते हैं। अगर हमें सब कुछ हमें कैपिटल लेटर्स में चाहिए तो हम कैप्स यूज़ करेंगे, अगर हमें सिर्फ फर्स्ट वर्ड कैपिटल में चाहिए तो हम शिफ्ट यूज़ करेंगे। स्पेस देने के लिए हम यूज़ करेंगे हमारा स्पेस बार की, एंड एंटर के लिए हम यूज़ करेंगे एंटर की। और अगर हमारा कुछ भी वर्ड गलत हो गया तो हम यहाँ से बैक स्पेस करके उसको हटा भी सकते हैं। बाकी के हमारे कीज़ ये होती हैं, ए बी सी डी अल्फ़ाबेट्स होते हैं यहाँ पे सारे, और इसी से हमारी हिंदी टाइपिंग भी होती है। बट सबसे पहले हम यहाँ पर सीखेंगे कि नॉर्मल जो इंग्लिश टाइपिंग होती है वो कैसे करें। तो मेरे जो सिस्टम पर की जो स्क्रीन है ये, अगर आपको थोड़ा सा दिख रहा होगा तो ये हमारा टाइपिंग का एक ऐप होता है, टाइपिंग कोच करके। अगर आपके फ़ोन में टाइपिंग कोच का ऐप नहीं है तो आप गूगल से डाउनलोड कर सकते हैं, वो आपको बता दूँ कैसे डाउनलोड करना है। अब क्या होता है ना, जो माउस होता है ना, हमें यहाँ से ना एक फिंगर इस पर रखनी होती है। अब देखो लाइट हो रही, लाइट आ रही होती है ना पीछे इसमें, तो माउस हमारा वर्क करता है। अगर लाइट ऑफ हो गई है तो हमारा माउस वर्क करना बंद कर देता है। अब देखो ये जो हमारे से दो फिंगर रखनी है इसके ऊपर इस तरीके से, और इस वाले फिंगर से हमें कंप्यूटर की स्क्रीन पर जाना है, फिर से डेस्कटॉप की स्क्रीन पर जाना है, और उसके बाद यहाँ पर ये जो एरो है, ये एरो जो आपको दिख रहा होगा, इस एरो से हमें टाइपिंग पे ऐसे क्लिक करना है। यहाँ से यानी कि ऐसे क्लिक करना है एक बार, ठीक है। अब यहाँ से शुरू हो जाएगा, या फिर हम एंटर भी कर सकते हैं उसके बाद, ठीक है। नाउ हमारे सामने ये टाइपिंग कोच की, इसके बाद हमारे पास ये स्क्रीन शो होती है। अब क्या करना है, हमें यहाँ से कंटिन्यू करना है। क्या करना है, कंटिन्यू। उसके बाद आप अपना अपना नेम एंटर कर सकते हैं। मेरा नाम खुशबू गुप्ता है तो मैं यहाँ पे अपना नेम एंटर कर दिया है। अगर आपका नाम कुछ और है तो आप यहाँ से बैक स्पेस की तरफ जाना, इसको हटा देना, तो ये पूरा हट जाएगा इस तरीके से। बट यहाँ पर मैं पहले अपना नेम एंटर कर लेती हूँ। मैंने नेम एंटर कर रखा है। अगर आपने नेम एंटर नहीं किया है, फॉर एग्जाम्पल अगर मैंने यहाँ पे नेम एंटर किया है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पे किया है सोनी, क्या किया है हम, सोनी, ठीक है। तो अभी हमसे पूछेगा कि क्या आप एक न्यू यूज़र हैं एंट्री करने के बाद, ठीक है। देखो यहाँ पे पूछ रहा है ये, थोड़ा और पास लेके चलते हैं स्क्रीन की तरफ। User Soni not found, are you new user? तो आपको सिंपली येस पर क्लिक करना है इस तरीके से। उसके बाद यहाँ से आपका स्टार्ट नाउ हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद आपको इसमें देखेंगे कि आप बारह लेसन्स हैं, फाइव टू नाइन आवर्स की ड्यूरेशन होती है। आपको सिंपली स्टार्ट नाउ पर क्लिक करना है इस वाले फिंगर से। अब आप यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पर होम रो है, ई एन आई के कीज़ हैं, आर एन यू के हैं, यानी कि सब प्रैक्टिस करने के लिए हैं। अब हम आप इसको रीड कर लीजिएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको लेसन की ड्यूरेशन दे रखी है फिफ्टीन मिनट्स। आप अपने अकॉर्डिंग इसको इंक्रीज डिक्रीज भी कर सकते हो, लाइक नो टाइम लिमिट्स है, ट्वेंटी फाइव मिनट्स है, thirty five, forty five, what you choose. I choose twenty five minutes. उसके बाद आपको यहाँ पे स्टार्ट नाउ पर क्लिक करना है। सबसे पहला आपका टच टाइपिंग बेसिक्स आ जाता है, फोर मिनट का है ये। तो आप कोर्स को भी यहाँ से चेंज कर सकते हो या फिर आप यहाँ से स्टार्ट भी कर सकते हो। ये हमारा लेसन वन है, लेसन टू इसके बाद स्टार्ट होगा, ठीक है। तो हम सिंपली फर्स्ट लेसन पे क्लिक करते हैं इस तरीके से। मैंने क्लिक किया था। उसके बाद हम यहाँ से स्टार्ट नेक्स्ट करके स्टार्ट करेंगे। अब आपको देखो मैं एक चीज़ बता देती हूँ यहाँ पर। इधर आपको सिंपली एक बात सिखाई गई थी फर्स्ट लेसन में कि आपको कैसे स्टार्ट करनी है टाइपिंग। तो इधर आपको ज़्यादा समझ में आएगा नहीं, मैं आपको इधर से समझाती हूँ। देखो जैसे हमारा कीबोर्ड होता है तो हमारी जो फोर फिंगर्स होती हैं ना, ऐसी रखी जाती हैं, ऐसे इधर से फोर फिंगर इस तरीके से रखी जाती हैं। ये जो हमारा थंब होता है ये स्पेस की पे रखा जाता है एंड सेम हमें ये अपने राइट हैंड के साथ करना होता है। और उसके बाद हमारे जी वाली राइट हैंड होता है, वैसे हमें जे पर, के पर, एल पर एंड ये जो लास्ट वाली होती है ये इस पर सेमी कॉलन पर, और ये जो दोनों थंब होते हैं ये हमें इस तरीके से रखने होते हैं। तो इस तरीके से जो फर्स्ट लेसन था हमने ये सीखा कि हमें फिंगर्स जो है कैसे रखनी है। तो इस तरीके से फोर फिंगर इधर और सेम फोर फिंगर इधर और दोनों, दोनों थंब जो है ये स्पेस की पर रखने हैं। उसके बाद हम लेकर चलते हैं आपको कंप्यूटर की स्क्रीन पर। नाउ सेकेंड लेसन क्या है, इस पर क्लिक कर कर देखते हैं।
ठीक है, अब हमें क्या करना है, जैसे हमने रखने हैं फोर फिंगर्स इधर ए एस डी एफ पर, एंड हमारे जो थंब रहेंगे ये रहेंगे हमारे स्पेस की, की तरफ, और उसके बाद जो हमारे जे के एल हैं ये हमें राइट साइड करना है। तो चलिए करके देखते हैं एक बार। बस सिंपली जैसे जैसे ऑप्शन है वैसे वैसे हमें प्रेस करते हुए जाना है कीज़ को। तो जैसे हमने रखनी है फिंगर इधर ऐसे ए पर, एस पर, डी पर, एफ पर, तो प्रेस करना है ए एस डी एफ। ठीक है, इस तरीके से हमने प्रेस कर कर प्रैक्टिस करनी होती है। ये लेसन सेकेंड में आपको बस इतना ही बताएगा कि किस तरीके से हमारी फिंगर्स की पोजीशन रहेगी। अब हम प्रेस करते हैं ए को। ठीक है, तो हमने किससे करना है, अब देखो ये है ना, हमें इस तरीके से बताएगा अभी कि ये जो सर्कल आएगा जिस फिंगर पर, हमें उसको ही प्रेस करना है और उसी तरीके से करना है। तो हमने किया इधर ए को प्रेस, तो ए प्रेस हो गया। अब हमने करना है एस को। एस कहाँ पर है, ये रहा एस। ठीक है, तो हमने किया इधर एस को प्रेस, तो एस ही प्रेस हो गया। नाउ डी को प्रेस करना है, यानी कि हमें इस मिड फिंगर से करना है, तो डी हो गया। अब हमने करना है एफ से। ठीक है, तो हमने किया इधर एफ से प्रेस। ठीक है, अभी हम, अब हमें क्या करना है, जे के एल सेम अब किसके साथ करेंगे हम, राइट हैंड के साथ। तो हम रखेंगे जे पर, के पर, एल पर और लास्ट सेमी कॉलन ये जो बन रखा है इधर फिंगर रखेंगे। तो हमने प्रेस किया इधर जे, ठीक है, देन किया K, then L and last semicolon. ठीक है, अब नेक्स्ट कर देना है। उसी तरीके से आपको अभी प्रैक्टिस करनी है। आज की वीडियो में बस इतना ही, हम सीखेंगे अब नेक्स्ट वीडियो में। आई होप आपको वीडियो समझ आया होगा। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you for watching.